हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं ब्रेड और आलू का बहुत ही टेस्टी और चटपटा नाश्ता की रेसिपी। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने उबली हुई आलू ली है। अब हम इन्हें मैश कर लेते हैं अच्छे से। आलू को हमने अच्छे से मैश कर लिया है। अब हम इसमें आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल दें, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच नमक, एक तिहाई चम्मच Garam masal और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और साथ में हरा धनिया और थोड़ा सा लाल मिर्च। इसमें थोड़ा सा आमचूर भी मिला दें और इसे अच्छे से मिला दें। मसाला को हमने आलू में अच्छे से मिला लिया है। अब हम इनके छोटे छोटे से बॉल्स बना लें। यहाँ पर मैंने ब्रेड ली है, इसके साइड्स का पार्ट हटा दें। अब हम इन्हें पानी में डिप करें और इसे पानी से निकाल कर जो एक्स्ट्रा पानी है उसे अच्छे से निकाल दे सारा। इन्हें हाथों से दबाकर इसका पानी सारा निकाल दे। अब हमने जो बॉल्स बना के रखा था उसको इस पे रखकर अच्छे से बंद करके इसका एक बॉल्स जैसा बना लें। इसी तरह से सारे बनाकर तैयार कर लें। अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। इसके लिए कढ़ाई में तेल गर्म करें। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें बॉल्स को डालकर अच्छे से गोल्डन होने तक फ्राई कर लें। स्टार्टिंग में बॉल्स डालते वक्त तेल ज़्यादा गर्म होना चाहिए। उसके बाद में गैस का फ्लेम थोड़ा सा मीडियम कर दें और इसे गोल्डन होने तक फ्राई कर लें। अब हम इसमें दूसरा भी डाल देते हैं। तो स्टार्टिंग में एक साथ सारे बॉल्स ना डालें, वरना ये एक दूसरे में चिपक जाएँगे। अब हम इन्हें दोनों साइड से पलट पलट कर अच्छे से पका लें। तो ये फ्राई हो गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं और इसी तरह से और भी फ्राई कर लें। तो आप ये घर पे ट्राई ज़रूर करिएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल को शेयर करें। धन्यवाद।